Congress प्रदेश महामंत्री गोदावरी थापली ने महँगाई को लेकर सरकार का बताया विफल। राज्य में कोरोना का ग्राफ लगातार गिरा, उत्तराखंड में देहरादून सहित सभी जिलों में 50 से कम कोरोना पॉजिटिव। तीस घंटे में तय हो रहा है चार घंटे का सफर, लकड़ी के लट्ठों के सहारे नाले पार कर रहे हैं लोग। ऋषिकेश में एम्स में बच्चों के लिए बनेगा 100 बेड का कोविड वार्ड। कोविड वार्ड में ऑक्सीजन बेड, आईसीयू बेड जैसी तमाम सुविधाएँ उपलब्ध रहेंगी। Congress ने फूका भाजपा प्रदेश अध्यक्ष का पुतला, Haridwar में लाइब्रेरी निर्माण में भ्रष्टाचार का लगा आरोप। स्वागत है आपका, करते हैं शुरुआत पहाड़ समाचार के साथ। नैनीताल हाईकोर्ट के chief justice R S Chauhan और जस्टिस आलोक वर्मा की खंडपीठ ने उत्तराखंड की सरकार को आड़े हाथ लिया है। कोर्ट ने बच्चों के कोरोना महामारी की चपेट में आने की स्थिति में उससे निपटने के लिए राज्य में नाकामी व्यवस्थाओं को लेकर स्वास्थ्य सचिव अमित नेगी को कड़ी फटकार लगाई है। इस संबंध में दायर जनहित याचिकाओं पर सुनवाई के दौरान अदालत ने कहा कि डेल्टा वेरिएंट एक महीने में पूरे देश में फैला हुआ था। डेल्टा प्लस वेरिएंट को तीन महीने से भी नहीं लगेंगे फैलने में। फिर हमारे बच्चों को बचाने के लिए आप लोग क्या कर रहे हैं? तो एक बार फिर से कोर्ट ने, हाई कोर्ट ने उत्तराखंड सरकार को फटकार लगाई है। जिस तरह से लगातार मामले जो है वो कोरोना के घट रहे हैं, लेकिन दूसरी ओर अगर हम बात करें तो लगातार ब्लैक फंगस के भी मामले कई उजागर हो रहे हैं उत्तराखंड में। तो वहीं ये भी फटकार उन्होंने लगाते हुए साफ कह दिया है कि डेल्टा प्लस अपना रूप दिखाने में और प्रकोप जो है वो तमाम लोगों पर फैलाने में समय नहीं लगाएगा। वो ये नहीं देखा गया कि क्या सरकार की तैयारियां इसमें दुरुस्त हो गई हैं तब हम आए, ऐसा नहीं होगा। वो तीन महीने भी नहीं लगेंगे डेल्टा को पूरी तरह से फैलने में। हाईकोर्ट ने, हाईकोर्ट की खंडपीठ ने ये लगाया है और साफ तौर पर फटकारें लगाई है। बता दें बुधवार को मुख्य न्यायाधीश आर एस चौहान और न्यायमूर्ति आलोक कुमार वर्मा ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मुख्य सचिव डॉक्टर आशीष चौहान से बात करी, जिसमें उन्होंने साफ तौर पर यह कहा है कि बच्चों के लिए तीसरी लहर घातक बताई जा रही है, तो आपने क्या तैयारियां की हैं वो सुनिश्चित करिए।
कुंभ में फर्जी कोरोना जांच के मामले में आरोपी लालचंदानी पैथोलॉजी लैब ने भी हाईकोर्ट में याचिका दायर की है। लैब ने मुकदमा निरस्त कर गिरफ्तारी पर रोक लगाने की मांग की है। लालचंदानी लैब के निदेशक मंडल की ओर से दायर याचिका में कहा गया है कि उनकी लैब आईसीएमआर से मान्यता प्राप्त है। मैक्स की ओर से लैब को जो काम दिया गया उसे उन्होंने पूरी जिम्मेदारी से पूरा किया। लैब में करीब 12,000 जांचें की गई हैं, इनमें किसी भी तरह का फर्जीवाड़ा नहीं हुआ है। मैं आपको बता दूं, ये लालचंदानी जो लैब है वो वही लैब है जिसको टेंडर दिया गया था कुंभ मेले में। तमाम लोगों के जो वहां पर आए हुए थे उनकी जांच के लिए, श्रद्धालुओं की जांच के लिए टेंडर पास हुआ था। लेकिन इसमें बड़ा फर्जीवाड़ा उजागर हुआ था, जिसमें आरोप लगे थे इस लैब के ऊपर कि इन्होंने उस लैब में उनकी भी रिपोर्ट दर्ज की हुई है, उनके नाम टेस्टिंग में दर्ज किए गए हैं जो कुंभ मेले में मौजूद ही नहीं थे, जो आए नहीं थे। तो बड़ा फर्जीवाड़ा कहीं ना कहीं उजागर हुआ था। इसको लेकर ही अब लालचंदानी लैब ने, लैब के निदेशक ने मंडल की ओर से ये दायर की है याचिका कि उन्होंने किसी भी तरह का कोई भी गलत काम नहीं किया है। लैब का जो काम है उस उन्हें जो दिया गया था वो उन्होंने पूरी जिम्मेदारी से निभाया है। करीब बारह हजार जांचें की गई हैं जिसमें किसी तरह का फर्जीवाड़ा नहीं हुआ है। तो फर्जीवाड़े की बड़ी खबर, तो बड़ी फर्जीवाड़े की खबर आई थी। तो Congress के नेता इस खबर पर हमारे साथ राव आफाक जुड़ चुके हैं। मैं राव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी धन्यवाद।
मैं आपसे जानना चाहूंगी, जो फर्जी बड़े फर्जीवाड़े की जो लालचंदानी लैब की तरफ से बात उठी थी, उसके बाद उन्होंने अब याचिका दायर कर दी है कोर्ट में कि उनकी तरफ से कोई फर्जीवाड़ा नहीं हुआ है।
देखिए, ये तो घोटाले करके और फिर जो है वो बुगला भगत की तरह जो है अपने आप को पाक साफ दर्शाना चाहते हैं। जैसे वो बगला जो है नदी के किनारे बैठ के मछली खा ले और फिर जो है ऐसे बैठ जाए जैसे वो भगत हो और वो पूजा पाठ कर रहा हो। पिछले कुंभ में भी महा घोटाले हुए थे और इस कुंभ में भी बड़ा घोटाले हुए। और ये जैसा अभी सतपाल महाराज जी ने अभी चार पांच दिन पहले कहा कि मैं सिंचाई विभाग के जो बड़े बड़े ठेके हैं वो छोटे छोटे करके दे रहा हूँ, हम अपने कार्यकर्ताओं को दे। तो ये अपने कार्यकर्ताओं को, अपने दलालों को जो इनको कमीशन देते हैं या जिसको ये चुनाव में जिनसे लाभ लेते हैं, ये उन लोगों को देते हैं। इसी तरह ये।
जी राव जी, ठीक है। राव जी, आपको मेरी आवाज आ रही है?
ठीक है, शायद तक राव जी से संपर्क अभी नहीं हो पा रहा, उनको मेरी आवाज नहीं जा पा रही है। तो लगातार जो लालचंदानी है इस पर कहीं ना कहीं ये बड़े आरोप लगे थे कि बड़ा फर्जीवाड़ा जो है वो दर्ज किया गया था कुंभ मेले के दौरान, जिसमें उन जांच की बात की गई थी। वहीं हाईकोर्ट में अब लालचंदानी लैब की तरफ से भी याचिका दायर की गई है, जिसमें 12,000 जांचें की गई हैं। उन्होंने कहा है 12,000 जांचें हमने पूरी जिम्मेदारी के साथ की गई हैं और हमारी तरफ से कोई फर्जीवाड़ा नहीं हुआ है। तो भारतीय चिकित्सा संघ की उत्तराखंड शाखा ने योग गुरु बाबा रामदेव और पतंजलि के सीईओ आचार्य बालकृष्ण के खिलाफ देहरादून के कैंट थाने में तहरीर दी है। तहरीर में आईएमए ने पतंजलि की कोरोनिल दवा पर सवाल उठाए हैं। इसे उन्होंने लोगों के जीवन को गंभीर संकट में डालने वाला उत्पाद बताया है। साथ ही इसके सापेक्ष प्रस्तुत किए गए हैं रिसर्च पेपरों को भी उन्होंने जालसाजी से बनाए गए दस्तावेज बताए हैं। आरोप है कि बाबा रामदेव और आचार्य बालकृष्ण प्रभावशाली व्यक्ति हैं। उन्होंने इसी प्रभाव के चलते देश दुनिया को धोखे में रखा है। एक तरफ जहां अत्याधुनिक साइंस पिछले साल वायरस को समझने का प्रयास कर रही थी, वहीं बाबा रामदेव की पतंजलि ने महज दो से तीन महीने में अंदर ही उसके कोरोनिल दवा बनाने का दावा किया था। तो एक बार फिर आईएमए और बाबा रामदेव आमने सामने आ गए हैं। जिस तरह से बाबा रामदेव ने एलोपैथिक दवाई पर सवाल उठाए थे, उसके बाद आईएमए ने ये अपनी रिसर्च में, ये जांच में उन्होंने साफ तौर पर कह दिया है कि कहीं ना कहीं जो ये कोरोनिल दवा है ये लोगों के लिए और खतरा बन सकती है। कोरोनिल दवा पर सवाल उठाए गए हैं, गंभीर संकट में डालने वाला उत्पाद बताया है इसे साफ तौर पर। उन्होंने कहा है पेप्रो की रिसर्च भी जो है वो भी जालसाजी से बनाई गई है। तो पेप्रो की जो रिसर्च थी उसमें इस दवा को सही बताया था कि ये प्रभावशाली है, जिसको लेकर आईएमए के डायरेक्टर ने भी इसको लेकर सवाल खड़े कर दिए कि पेप्रो की रिसर्च भी गलत है और जालसाजी से बनाई गई है। उत्तराखंड में पिछले 24 घंटों में कोरोना संक्रमण के एक सौ उनतालीस नए मामले सामने आए हैं। वहीं पांच मरीजों की मौत हो गई। इसके अलावा एक सौ बावन मरीजों को ठीक होने के बाद घर भेजा गया है। प्रदेश में अब तक कोरोना के कुल संक्रमितों की संख्या तीन लाख उनतालीस हजार एक सौ सत्ताईस हो गई है। इनमें से तीन लाख तेईस हजार तीन सौ सतहत्तर लोग ठीक हो चुके हैं। वहीं सक्रिय मामलों की संख्या घटकर अट्ठाईस सौ सतहत्तर पहुंच गई है। प्रदेश में कोरोना के चलते अब तक कुल सात हजार अड़सठ लोगों की जान जा चुकी है। प्रदेश में ब्लैक फंगस के मामले लगातार सामने आ रहे हैं। बुधवार को सात नए मरीज में ब्लैक फंगस की पुष्टि हुई, जबकि एक मरीज ने इलाज के दौरान दम तोड़ दिया।
कोरोना महामारी में प्रदेश सरकार द्वारा लोगों को बेहतर स्वास्थ्य व्यवस्था और कोरोना महामारी से कारगर तरीके से निपटने के लिए तरीके विधायक को एक करोड़ की धनराशि दी गई। प्रत्येक विधायक को इसके तहत एक करोड़ की धनराशि दी गई थी, जो विधायकों द्वारा अपने अपने विधानसभा में कोरोना से निपटने में व्यय करना था। अल्मोड़ा जनपद में छह विधानसभा है। सभी विधानसभा में विधायकों द्वारा अपने अपने क्षेत्र में इस राशि का उपयोग किया जा रहा है। मुख्य विकास अधिकारी नवनीत पांडे ने बताया कि जनपद के छह विधानसभाओं के लिए छह करोड़ की धनराशि आई है, जिसमें से चार करोड़ रुपए खर्च किए जा चुके हैं और सभी विधायकों को उनके पास प्रस्ताव आ गए हैं जो कोविड सामग्री में खर्च किए जा रहे हैं।
हमारे शासन से निर्देश थे कि प्रत्येक विधानसभा वाइज एक एक करोड़ की धनराशि जो है वो कोविड और उससे संबंधित कार्यों में लगाई जाएगी। अभी तक हमारे पास जो छः विधानसभाओं से लगभग छः करोड़ के सापेक्ष लगभग चार करोड़ के प्रस्ताव आ चुके हैं। इसमें अधिकांश प्रस्ताव ऑक्सीजन प्लांट के लिए हैं। कुछ माननीय सदस्यों द्वारा ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर के लिए भी उसमें प्रस्ताव रखे गए हैं और अन्य कुछ जैसे हमारे फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं उनके लिए सुरक्षा किट या कंज्यूम।
लक्सर में 18 साल से ऊपर के लोगों को वैक्सीन लगाने का अभियान जोरों से चल रहा है, जिसको देखते हुए स्वास्थ्य विभाग अलर्ट मोड पर है। स्वास्थ्य विभाग के सीएमओ डॉक्टर एसके झा ने रायसी स्वास्थ्य केंद्र का औचक निरीक्षण किया, जहां स्वास्थ्य केंद्र पर हो रहे वैक्सीनेशन की जांच के दौरान सीएमओ Haridwar को केंद्र पर पानी आदि की समस्या दिखाई दी। सीएमओ ने जल्द ही पानी की समस्या को खत्म करने के निर्देश दिए। साथ ही गाँव रायसी में नवनिर्मित हॉस्पिटल का भी जायजा लिया, जहां उन्होंने जल्द ही हॉस्पिटल तैयार हो जाने की बात कही। उन्होंने कहा कि हॉस्पिटल तैयार होने के बाद जल्द ही यहां डॉक्टरों की तैनाती की जाएगी।
आज हम आए थे रायसी पीएचसी को देखने के लिए। तो एक तो टीकाकरण चल रहा है, क्या स्टेटस है, दूसरा वो पीएचसी की स्थिति क्या है, तीसरा अभी थर्ड वेव जो आने वाले हैं उसके लिए हम लोग क्या तैयारी कर रहे हैं, और चौथे ये जो हमारा कंस्ट्रक्शन हो रहा है रायसी पीएचसी का, तो उसको भी देखने आए थे कि उसमें क्या कितना हुआ है, क्या क्या कमी है और कब तक पूरा करेगा। तो मौके पे जो ठेकेदार हैं लोग काम भी कर रहे हैं और इनके जो प्रोजेक्ट मैनेजर हैं उनसे भी मेरी बात हुई है और हम चाह रहे हैं कि जल्दी से जल्दी हो, ठीक हो जाए।
यातायात नियमों का पालन कराने को लेकर पुलिस ने चेकिंग अभियान चलाया। इस दौरान यातायात के नियमों का उल्लंघन करने वालों पर शिकंजा कसा गया। नगर में यातायात व लॉकडाउन के नियमों का उल्लंघन करने वालों से पुलिस ने सख्ती से निपटने निपटते हुए चालान काटे और कई वाहनों को सीज किया। कोतवाली के एसआई जीआर गोला ने बताया कि लॉकडाउन के नियमों के पालन को लेकर चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है। इस समय कोरोना वायरस व सड़क दुर्घटनाओं से बचाव को लेकर यह अभियान चलाया जा रहा है। जो लोग क्षेत्र में लॉकडाउन के नियमों का उल्लंघन करते हुए मिल रहे हैं, उनके चालान भी काटे जा रहे हैं। सभी अभी तक लॉकडाउन का उल्लंघन करने में कई वाहनों को सीज भी किया जा चुका है।
Haridwar रुड़की विकास प्राधिकरण के सचिव ललित नारायण मिश्र ने आयुर प्लांट अभियान की शुरुआत की। इस अभियान के तहत पतंजलि योगपीठ के सहयोग से हरिद्वार के हर घर गिलोय, तुलसी और एलोवेरा के पौधों को पहुँचाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। पतंजलि योगपीठ के महामंत्री आचार्य बालकृष्ण और ललित नारायण मिश्र ने 20 सामाजिक संगठनों से जुड़े लोगों को पौधे बांटे। इस दौरान आचार्य बालकृष्ण ने एचआरडी सचिव की इस अभियान की प्रशंसा की। उन्होंने कहा कि इस अभियान से निश्चित रूप से हरिद्वार हरित द्वार बनेगा। एचआरडी सचिव ललित नारायण मिश्र ने कहा कि 20 समाज सेवी संगठनों के सहयोग से उन्होंने आयुर प्लांट अभियान की शुरुआत की है। वो अन्य संगठनों से भी अपील करते हैं कि इस अभियान से जुड़ें और अपने पर्यावरण को स्वच्छ बनाने के लिए अधिक से अधिक पौधों को वितरण करें।
तो ये आयुर प्लांट योजना हरिद्वार विकास प्राधिकरण के माध्यम से और हरिद्वार विकास प्राधिकरण के हमारे कर्मठ सचिव मिश्रा जी, उनकी पूरी टीम जिस तन्मयता के साथ लगी है और जिस तरह से हरिद्वार के विभिन्न हमारी स्वयंसेवी संस्थाओं ने इसमें सहभागिता की है, तो पतंजलि का एक विनम्र प्रयास था कि कुछ पौधे हम उपलब्ध करा सकें, वो हमने उपलब्ध कराया है। इससे हरित क्रांति के साथ साथ में जो हरिद्वार हरि का द्वार है, यह हरिद्वार।
भाजपा के पूर्व जिला उपाध्यक्ष संजय अरोड़ा के नेतृत्व में निःशुल्क टीकाकरण कैंप का आयोजन किया गया। कैंप के आयोजन में पंजाबी कल्याण महासभा उत्तराखंड, रुड़की विकास मंच, संपन्न जन कल्याण समिति ने हिस्सा लिया। निःशुल्क वैक्सीनेशन कैंप का आयोजन रामनगर स्थित मूलराज गर्ल्स कन्या कॉलेज में हुआ। इस कैंप में 18 साल की उम्र पार कर चुके लोगों को पहली डोज लगाई गई। कैंप के उद्घाटन समारोह में बोलते हुए भाजपा नेता संजय अरोड़ा ने कहा कि आज कोविड महामारी का लोग शिकार हो रहे हैं। देश प्रदेश की जनता को इस महामारी से बचाने के लिए सरकार द्वारा कोविशील्ड व कोवैक्सीन लोगों को लगाई जा रही है। उन्होंने कहा कि इस महामारी ने अनेक लोगों से अकाल मृत्यु में समा गए। इस महामारी के चलते अनेक लोगों ने अपने परिवारों को खो दिया। इस दौरान सभी लोगों से मास्क पहने, सैनिटाइजेशन का प्रयोग करने और सामाजिक दूरी बनाए रखने की अपील की है।
भ्रम फैला रहे हैं, मेरा उनसे ये अनुरोध है कि वो भ्रम की स्थिति ना फैलाएँ समाज में, और जो लोग इस भ्रम में आ रहे हैं, मेरा उनसे हाथ जोड़ के ये अनुरोध है कि भ्रम फैलाने वालों के आगोश में मत आएँ, वो जल्द से जल्द अपना वैक्सीनेशन करा लें, क्योंकि लगभग 30 करोड़ के लगभग वैक्सीनेशन हो चुका है। अब वो इस बात से ना डरें, क्योंकि जिन 30 करोड़ को लगा है उनमें कोई केस ऐसा सुनने में नहीं आया। मेरा उनसे हाथ जोड़ के ये अनुरोध है कि वो हमारे रुड़की में जितने भी सेंटर जहाँ जहाँ लगे हुए हैं, जो उनके नज़दीकी सेंटर हैं, वो अपना वहाँ वैक्सीनेशन करा लें और ये ना समझें कि भाई कोरोना महामारी अभी चली गई है। कोरोना महामारी, क्योंकि जो एम्स के डायरेक्टर हैं डॉक्टर गुलेरिया, उनका भी ये कहना है कि तीसरी लहर।
फाइव किलोमीटर दूर है।
चमोली में लगातार कई दिनों तक हुई भारी बारिश से जनजीवन पर गहरा असर देखने को मिला है। बारिश की वजह से कई घरों को काफी नुकसान पहुँचा है और रास्तों पर पानी भरने से लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। भारी बारिश और नारायणबगड़ स्थित उत्तरांचल युवा एवं ग्रामीण विकास केंद्र के ऊपर बादल फटने से काफी नुकसान हो गया। वहीं रह रहे कर्मचारियों ने किसी तरह भागकर अपनी जान बचाई। ये संस्थान उन्नीस सौ चौरासी से यहाँ ग्रामीण क्षेत्रों में आम जनमानस के लिए विकास के कार्यक्रम संचालित करता रहा है। इसी संस्था में युवाओं के लिए विभिन्न प्रकार के प्रशिक्षण भी दिए जाते हैं, लेकिन अब बादल फटने के कारण तबाही से सन्नाटा पसरा हुआ है। संस्थान के सचिव डॉक्टर हरपाल सिंह नेगी ने तहसीलदार नारायण बगड़ को ज्ञापन देकर निवेदन किया है कि उक्त स्थानों के चारों ओर की सुरक्षा दीवारों पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो गई हैं और पूरा परिसर मलबा पत्थरों से भर गया है। उन्होंने प्रशासन से कहा है कि घटनास्थल का निरीक्षण कर संबंधित विभागों को संस्थान परिसर में सुरक्षा दीवारें बनवाने और मलबा पत्थरों को हटाने का निर्देश दिए जाए। तहसीलदार सुरेंद्र सिंह देव ने कहा कि उक्त संस्थान का निरीक्षण करने के बाद नियमानुसार कार्रवाई अमल में लाई जाएगी।
देखिए, अभी जो ज्ञापन दिया गया है इसमें सबसे पहले तो जांच कराई जाएगी और पटवारी जी की रिपोर्ट आने के बाद इसमें जो भी नुकसान हुआ है और ख़ास करके जो उन्होंने बताया कि जो संस्थान के नीचे जो सिंचाई विभाग के द्वारा जो सेफ्टी वाल बनाई गई थी, संबंधित विभाग को इसके बारे में लिख दिया जाएगा और जो भी नियम था है वो।
पहाड़ समाचार में फिलहाल के लिए बस इतना ही। फिर हाजिर होंगे देश और दुनिया की तमाम खास खबरों के साथ। तब तक के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Prime Tv.